Hello friends, this is Gautam Pandey, welcome to ForumIAS. दोस्तों, BACK2SCHOOL के सेशन में फिलहाल हम मॉडर्न इंडिया डिस्कस कर रहे हैं आपके साथ, और अभी तक हम चैप्टर 4 डिस्कस कर चुके थे। तो आज की इस वीडियो से हम चैप्टर 5 से शुरू करेंगे। पहले देख लेते हैं चैप्टर 5 का हमारा हेडिंग क्या है। इसका हेडिंग है The Structure of the Government and the Economic Policy of the British Empire in India during 1757 to 1857। Means 17 से सत्तावन से लेकर 1857 तक का जो इकोनॉमिक कंडीशन थी, जो पॉलिसी थी ब्रिटिश इंडिया की, और साथ ही साथ जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था, इनका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर था, वो कैसा था, उसे इस चैप्टर में डिस्कस किया गया है। तो हम देखें कैसे कि जो हम चार्टर वगैरह डिस्कस करते हैं कि 1773 का चार्टर क्या है या 1784 का चार्टर क्या है, या बाद में हम देखेंगे कि 1813 का ऑर्डर हो या 1833 का, जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, हम देखते हैं तो उनका जो बैकग्राउंड था वो क्यों आया, कैसे ये चार्टर बने, उसे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ा बैकग्राउंड को देख लेते हैं। देखिए 1757 में हमने देखा क्या कि जब बंगाल पे पूरी तरह से ब्रिटेन का जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका रूल हो गया, कब्जा हो गया, तो उस समय तक जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था इसमें ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करना चाह रहे थे। इनका क्या मोटिव था उस समय तक? एक ही मोटिव था कि कैसे भी करके अधिक से अधिक पैसे यहाँ से रेवेन्यू कलेक्ट किया जाए और ब्रिटेन को भेज दिया जाए, और जो हमारा ट्रेड प्रॉफिट है उसे अधिक से अधिक बढ़ाया जाए। देखिए इस कंटेक्स्ट में इन्होंने कभी भी अपना जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो नहीं भूले। हमने पहले भी आपसे डिस्कस किया कि कंपनी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, अधिक से अधिक प्रॉफिट कमाना, सबसे इंपॉर्टेंट, जिस काम के लिए सिर्फ यहाँ आए थे। साथ ही साथ अपना जो ब्रिटेन की जो पॉलिसी वगैरह थी यहाँ पर ज़्यादा इम्प्लीमेंट करना, जो पोजीशन था उसे स्ट्रांग होल्ड बनाए रखना, क्योंकि उनके कंपटीटर भी आ चुके थे। हमने फ्रेंच को देखा, डच को देखा, पुर्तगीज के साथ इनके कॉन्फ्लिक्ट देखे, तो ऐसे में यहाँ पोजीशन अपना स्ट्रांग बनाना इनका एक इंपॉर्टेंट टारगेट था। तो देखिए जितने भी छोटे मोटे टारगेट बनाते थे, किसी एरिया को एक्वायर करना या किसी पर कैप्चर करना, तो उसका मेन मोटिव जो होता था, मेन ऑब्जेक्टिव ओवरऑल सिर्फ और सिर्फ कंपनी को प्रॉफिट को बढ़ाना। बाकी जितने भी इनके ऑब्जेक्टिव हम देखेंगे ये सब इसके अंडर में ही थे। ऐसे में देखिए क्या होता है, 1765 तक आते आते बंगाल पे पूरी तरह से इनका कैप्चर हो जाता है। कैसे हो जाता है, पहले भी हमने आपसे डिस्कस किया। 1757 का बैटल हो, बैटल ऑफ प्लासी हो या बैटल ऑफ बक्सर हो, यहाँ तक आते आते पूरी तरह से बंगाल पे ये कैप्चर कर लेते हैं, और जो वहाँ के ऑफिशियल्स वगैरह थे वो इनके अंडर में काम करना स्टार्ट करते हैं। देखिए कंडीशन क्या थी, एक तरफ क्या होता था कि जितने भी बंगाल के लोग थे उनके पास कोई पावर नहीं था, बट उनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा थी। हमने ड्यूअल गवर्नमेंट वाला जो सिस्टम देखा था, डुअल एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम, क्योंकि 1772 में आकर इन लोगों को लगा कि पूरी तरह से अब एक्वायर कर लें, 1772 के पहले तक तो क्या था, डुअल गवर्नमेंट चल रही थी। तो इस समय जो 1765 से लेकर 1772 वाला टाइम है, इसमें इन्होंने पूरा एंजॉय किया। इनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल नहीं थी, लेकिन पावर सारे के सारे आ चुके थे। बट जो इंडियन ऑफिशियल थे उनके पास बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, बट उनके पास कोई पावर ही नहीं था। तो ऐसे में जो करप्शन लेवल था वो ज़्यादा बढ़ता चला गया। दोनों ही क्या देखेंगे, चाहे ब्रिटिशर्स हों या इंडियन हों, जितने भी ऑफिशियल थे उनका एक मोटिव क्या रह गया, अधिक से अधिक करप्शन करना, अधिक से अधिक पैसे कमाना, अपनी प्रॉफिट कमाना। तो इस समय तक आते आते जो प्रॉब्लम्स थी वो बढ़ती जा रही थी। प्रॉब्लम कैसे, दो तरह की प्रॉब्लम देखिए, एक तो प्रॉब्लम इंडियन लोगों के लिए और दूसरे ब्रिटिशर्स जो हैं उनके लिए। ब्रिटिशर्स के लिए कैसे प्रॉब्लम है कि जो ब्रिटेन में बैठे लोग हैं उन्हें अब लगने लगा कि इतनी दूर हम बैठे हैं यूरोप में और इंडिया में क्या चल रहा है ये उसके पूरी तरह से रेगुलेट नहीं कर पाते थे। आज देखिए क्या होता है, व्हाट्सअप सॉरी आज देखिए क्या होता है कि आज आप व्हाट्सअप कर देते हैं, फट से मैसेज चला जाता है, लेकिन उस समय तक ऐसा नहीं होता था। समझिए कि यूरोप से अगर कोई लेटर चले इंडिया को तो लगभग ट्वेंटी डेज लग जाते थे और उस लेटर का रिप्लाई पहुंचने में ट्वेंटी डेज लग जाएगा। तो ऐसे में समझिए कि फोर्टी डेज का जो ये टाइम ड्यूरेशन है, इस बीच में यहाँ इंडिया में क्या चल रहा है वो ब्रिटिश ऑफिशियल जो थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑनर थे, उन्हें पता नहीं चल पाता था। तो ये एक प्रॉब्लम बढ़ते जा रही थी कि कैसे भी करके जो कंट्रोल कैसे बढ़ाया जाए, क्योंकि करप्शन लेवल बढ़ता जा रहा था। ऐसी बात नहीं कि ये सारी बातें छिप जा सकती हैं, अगर आप करप्शन करेंगे तो बातें निकल कर आती हैं। दूसरा, जो उस समय तक बंगाल, मद्रास प्रेसिडेंसी वगैरह बन चुके थे, तो ऐसे में समझिए कि इनका रेगुलेशन जो हो रहा था वो स्ट्रांगली तरीके से नहीं हो रहा था, इसलिए करप्शन भी बढ़ रहा है। तो हम देखें क्या होता है। देखिए प्रॉब्लम ऐसा बढ़ता गया कि अब पॉलिटिकल एम्बिशन वहाँ के लोगों में भी बढ़ने लगी। इसमें हम तीन चार डायमेंशन देखते हैं। देखिए, एक ईस्ट इंडिया कंपनी का डायमेंशन देखते हैं और दूसरा ब्रिटेन में जो इमर्जिंग क्लास था उनका डायमेंशन देखेंगे, तीसरा जो वहाँ की गवर्नमेंट थी, जो किंग था, उसका क्या अप्रोच था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए, उसे देखेंगे, और उसका जो इम्पैक्ट था इंडिया पर वो क्या था उसे डिस्कस करेंगे। देखिए क्या कंडीशन क्या थी कि जो ब्रिटिशर्स थे वो यहाँ से जब वापस ब्रिटेन को जाते थे तो उनके पास बहुत पैसे होता था। कहा जाता है कि जब रॉबर्ट क्लाइव 34 ईयर के एज में वापस ब्रिटेन को गया तो उसके पास इतने पैसे थे कि आप हर साल वो लगभग 40,000 पाउंड कमा सकता था। तो समझिए पैसे क्या थे, बहुत ज़्यादा यहाँ मिल रहे हैं। ऐसे में जो ब्रिटिश सोसाइटी थी वो जेलिस हो रही थी। अब उन्हें लग रहा था कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी मोनोपोली को तोड़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्या ये लोग यहाँ जाकर, यहाँ तो आपके सामने नॉर्मल बने हुए हैं, वहाँ जाकर उनके अपने लोग हैं तो उनके सामने वो क्या करेंगे, शो ऑफ करेंगे। तो इस कंडीशन में प्रॉब्लम बढ़ती जा रही थी और वहाँ के जो आम लोग थे, नॉर्मल पीपल थे, उनके अंदर भी डिमांड बढ़ रही थी कि क्यों ना हम भी जाकर वहाँ पर ट्रेड करें। तो देखिए यहाँ तक क्या हो रहा था कि जो ब्रिटेन में एक राइजिंग फोर्स बढ़ते चले जा रही थी। अब जो लोग यहाँ से जा रहे हैं उन्हें लग रहा था कि ये लोग शो ऑफ करेंगे, वहाँ के लोगों को पैसे दिखाएंगे। तो जो पर्टिकुलर वहाँ के लोग थे उन्हें लगा था कि यहाँ से जो लूट कर पैसे जा रहे हैं उनका क्या किया जाए, बायकॉट किया जाए, उन्हें डिफेम किया जाए। इसी कंटेस्ट में हम देखेंगे कि जो पर्सन थे उनका बॉयकाट करना शुरू करते हैं। और जो लोग यहाँ से जाते थे, जैसे कि रॉबर्ट क्लाइव वगैरह गए, हेस्टिंग गए यहाँ से, तो उन्हें नवाब कहकर डिफेम करते थे, उनका इंसल्ट करते थे, मजाक उड़ाते थे एक तरह समझिए। कहा जाता है कि पेपर हो, न्यूज़पेपर हो, उसमें भी नाम छपता था तो नवाब करके निकलता था। वहाँ पे जो और नाटक वगैरह होंगे वहाँ पर इनका मजाक उड़ाया जाता था। खास करके पूरा फोकस होता था क्लाइव और वॉरेन हेस्टिंग पर। क्यों होता था इतना समझ सकते हैं कि क्लाइव और वॉरेन हेस्टिंग के टाइम में हमने देखा था कि इंडिया पर बहुत ज़्यादा एक्सटॉर्शन हुआ था, बहुत ज़्यादा लूटपाट हुई थी इनडायरेक्ट फॉर्म में, और सारे एरिया पर एक्वायर भी हो गया था। तो अब बाकी जनता जो है उन्हें लग रहा है कि हम ऐसा करके कंपनी को अनपॉपुलर कर देंगे और उसे डिस्ट्रॉय कर देंगे, जो उसकी मोनोपोली है उसे तोड़ देंगे। बट ऐसा होता नहीं है। देखिए क्या है, दूसरी तरफ हमने कहा कि जो वहाँ की गवर्नमेंट थी, वहाँ के जो मिनिस्टर थे, उनका अप्रोच क्या था। देखिए यहाँ तक आते आते जब पैसे ज़्यादा हो रहे हैं तो इन्हें लग रहा है कि बंगाल को पूरा एक्वायर कर चुके हैं ईस्ट इंडिया कंपनी और इनके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, तो जो पैसे हैं उनमें प्रॉफिट शेयरिंग हमारे साथ भी करें। पहले भी हमने आपके साथ डिस्कस किया है, ऐसा ही होता है। वहाँ की लोग जितने गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं और जो मिनिस्टर्स वगैरह हैं वो एक एक्ट बनाते हैं। एक्ट बनाते हैं सेवेंटी सिक्सटी सेवन में। सेवेंटी सिक्सटी सेवन में हम देखेंगे कि 4 लाख पाउंड पर ईयर जो ब्रिटिश ट्रेजरी में देने की ईस्ट इंडिया कंपनी को ऑर्डर दिया जाता है। हमने पहले भी आपसे डिस्कस किया था कि अगर नहीं देंगे आप पैसा तो क्या करेंगे, हम नए चार्टर वगैरह लाकर आपकी जो मोनोपोली है उसे तोड़ देंगे। ब्रिटेन की जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसे पता था कि ये ना अगर हम पैसे दें तो हमारे लिए प्रॉब्लम हो सकती है। इसी कंटेक्स्ट में देखिए दूसरा जो ब्रिटिशर्स पार्लियामेंट था वहाँ के लोगों को अब ये लगने लगा था कि अगर इसे मोनोपोली का ना तोड़ा गया ईस्ट इंडिया कंपनी को तो लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि जो ब्रिटेन की पॉलिटिकल सिस्टम है, जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है, पूरी की तरह से एक्वायर कर लेंगे। जब ये मान लीजिए एक कंपनी यूरोप से आकर इंडिया के लोगों पर कब्जा कर सकती है तो पर्टिकुलर अपने यहाँ लोगों पर कब्जा करना कौन बड़ी बात है। यही कंडीशन यहाँ के लोगों को चिंता हो रही थी, इसलिए इन्होंने कहा कि कैसे भी करके इसके मोनोपोली को तोड़ा जाए। अब ऐसा नहीं कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे वो बेवकूफ़ थे। यहाँ तक आते आते देखिए क्या था, इन्हें इतना समझ में आ गया था कि जो एटीन सेंचुरी का हमारा ब्रिटेन का पॉलिटिकल सिस्टम है वो पूरी तरह से करप्ट हो चुका था। करप्ट इन द सेंस कैसे, आज अगर करंट इंडिया से हम समझने की कोशिश करें तो छोटा सा एग्जांपल से समझिए। आप यकीन मानिए कि अगर आपके पास दो तीन हज़ार करोड़ रुपए हो तो आप आसानी से इंडिया के राज्यसभा के मेंबर बन सकते हैं। सेम चीज़ इन लोगों को ये समझ में आ चुका था कि अगर जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, अगर वहीं हमारे लोग पहुंच जाएँ तो जो भी पॉलिसी वगैरह बनेंगी, कानून वगैरह बनेंगी, वो हमारे लिए बनेंगी, हमारे अकॉर्डिंग बनेगी। इसी कंटेस्ट में इन्होंने पैसे वगैरह खर्च कर जो रिटायर ऑफिशियल्स होते थे ईस्ट इंडिया कंपनी को, उसे इन्होंने हाउस ऑफ कॉमन्स में भेज दिया।
अब समझिए क्या, एक तरफ क्या है, बाहर आम पीपल जो नॉर्मल पीपल हैं इनका डिफेम कर रही हैं, इनका मजाक उड़ा रही हैं और इन्हें अनपॉपुलर करने की कोशिश कर रही हैं। दूसरी तरफ हम क्या देखेंगे कि अब पार्लियामेंट में ही इनके लोग बैठे हैं, अगर यहाँ से कोई कानून बनेगा तो इनके लिए ही बनेगा, जब अपने ही लोग इनके कानून बनाने वाले हैं तो इनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे। ऐसी कंडीशन में हम देखेंगे उस समय के एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिस्ट है एडम स्मिथ, उन्होंने अपनी बुक वेल्थ ऑफ नेशन में भी ईस्ट इंडिया कंपनी की क्रिटिसाइज किया कि ईस्ट इंडिया कंपनी बहुत ज़्यादा वहाँ पर जाकर एक्सटॉर्शन वगैरह कर रही है और गलत तरीके से पैसे कमा रही है। तो ये पॉइंट हम याद रखेंगे। कभी-कभी फैक्चुअल बेसिस क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि वेल्थ ऑफ नेशन बुक किसकी है, तो ये एडम स्मिथ की है। इसे हम अलग से इकोनॉमिक्स क्लास में आपके साथ डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ तक क्या था, यहाँ तक आते आते जो ब्रिटिश कंपनी थी और जो ब्रिटिश कंपनी के शेयर होल्डर थे और साथ ही साथ जो ब्रिटेन की गवर्नमेंट थी, उसे ये लगने लगा था कि जो हमारी ईस्ट इंडिया कंपनी है इसे रीऑर्गेनाइज करना बिल्कुल ज़रूरी है। रीऑर्गेनाइजेशन कैसे? क्योंकि जो लोग वहाँ के लोग हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, वो समय समय पर क्या है, करप्ट होते जा रहे हैं, अधिक से अधिक पैसे उगाही कर रहे हैं। तो ऐसे हमने पहले भी आपसे डिस्कस किया था कि जो इनका एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था वो लॉन्ग टर्म में क्या हुआ, चेंज होता रहा, चेंज होता रहा। और पूरा का पूरा चैप्टर भी इसी पे है कि 1757 से लेकर 1857 के बीच में जो इनकी इकोनॉमिकल पॉलिसी थी या गवर्नमेंट का एडमिनिस्ट्रेशन था वो कैसे चेंज होता गया। तो यहाँ पर आकर ये डिसाइड हुआ कि अब समय आ चुका है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका एडमिनिस्ट्रेशन को चेंज किया जाए। देखिए कंटेक्स्ट कैसा बना कि उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी को 10 लाख पाउंड ब्रिटेन की गवर्नमेंट से लोन लेना पड़ा। अब समझिए जैसे आप पैसा लेंगे किसी से तो इनडायरेक्ट फॉर्म में समझिए आप उसके अंडर में चले गए। यहाँ ब्रिटेन की गवर्नमेंट को मौका मिल गया। मौका इन सेंस कि जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट में लोग थे जो इनको पसंद नहीं करते थे, उन्हें मौका मिला कि अब कैसे भी करके ईस्ट इंडिया कंपनी को हम जो भी इनके पावर है उन्हें सप्रेस करेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे कि ऐसा नहीं कि सिर्फ इनके एनिमी ही थे, हमने क्या कहा कि इस समय तक हाउस ऑफ कॉमन्स में इनके लोग भी जा चुके हैं। तो ऐसे में जो पावर का कॉन्फ्लिक्ट होगा ये चलेगा। बट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था कि यहाँ तक आते हैं जो किंग था जॉर्ज थर्ड, ये इनका पेट्रॉन बन चुका था। पेट्रॉन इन सेंस ये पूरा का पूरा समझिए फेवर करता था ईस्ट इंडिया कंपनी को, हो सकता था इनडायरेक्ट फॉर्म में उसे प्रॉफिट मिलता होगा। तो इसके बाद हम देखेंगे क्या कि जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आएगा, 1784 का एक्ट आएगा या 1813 का चार्टर आएगा, ये सब चार्टर वगैरह इसी के आउटकम थे। तो अगले वीडियो में हम आपके साथ जो भी चार्टर हैं, जो उसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसे डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.